हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल में दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से आप अपने फेस्बूक आईडी का जो नेम है वो कलर फुल कलर चेंजिंग नेम आईडी बना सकते हैं वो भी बिना किसी प्रॉक्सी या प्रूफ के या विटाउट नेम अपडेट मेठोड के है तो बड़ा असान सा तरीका दोस्तों मैंने कलर फुल कलर चेंजिंग के उपर और भी वीडियो बनाई हुए हैं पर आप देख लीजे ये ट्रिक भी और ये आईडी भी कैसे बनता ह है आपको जिस तरीका का कलर फुल आईडी पसंद हो आप उसी तरीका का बना सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले आप रभी से मेरे एक रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कैए तो जरूर करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जो है वो अपनी आईडी जो है वो किसी भी ब्राउजर में आप ओपन कर ले आप चाहें तो ओल्ड आईडी को भी कर सकते हैं पर मैं या न्यू आईडी बना करी आपको दिखा रहा हूं तो आईडी आप अपने ब्राउजर में ओपन कर इजिए open करने के बाद दोस्तों आपको settings and privacy में जाना है उसके बाद personal information में जाना है उसके बाद आपको name edit options में जाना है दोस्तों याद रखें अगर आप old id यूज कर रहे हैं तो आपका name change available होना चाहिए इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए आपको first name आप यहाँ पर name change कर लेना है तो first name में आप कोई भी single name रख लीजिए तो मैं यहाँ जैसे मस्ती लिख लेता हूँ अपने youtube channel का name से अप middle name में भी आप उसी name को दो बार लिखेगा फिर sun name में भी आप उसी name को एक बार लिखेगा तो total four times हो चुके है इस तरीके से आपको नाम लिखना है आप कोई भी नाम यहाँ लिख सकते है single word का अब review change कर लेजिए तो जैसी review change करेंगे आपके सामने this options आ जाएगा अब यहाँ पर आपको क्या करना है पहले वाले options देखे चार बर नाम लिखा हुआ है single word का उस पर टिक करके आपको यहाँ पर password देखकर अपना जो name है यह safe कर लेना है तो मैं password देखे name को save कर लेता हूं दोस्तों यह एकड़म 100% working तीक है अब देखिए दोस्तों अब आपको क्या करना है आप अपने browser से दो बार back चले जाएगा तो मैं यह आपर दो बार back चले जाता हूं तो दोस्तों जैसी आप back जाएंगे दो बार तो आप फिर से उसी name edit पेज़ पर पहुंच जाएंगे अब आपको यहाँ पर जो middle name है वो पूरा delete कर देना है और first name में आपको name delete करके आपने जो अपने colorful name बनाया हुआ है उसको यहाँ पर paste कर दीजिए मैं description में भी दे दूँगा आप अपने name के हिसाब से बना लिएगा इसके बाद दोस्तों उस first name में एकदम last में आप add the rate of first bracket second bracket लिख लिजिए यह लिखना जरूरी है दोस्तों क्योंकि आपका जो surname पर single worker जैसे यहाँ पर मस्ती लिखा हुआ है तो वो so नहीं होगा अब आपको review change पर click करना है तो यह देखिए दोस्तों अब पहला वाला options आप यहाँ पर tick कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए add the rate of first bracket second bracket उसके बाद मस्ती लिखा हुआ है तो आपको पहला वाला options पर tick कर देना है और नीचे password देकर इसको save कर लेना है तो मैं password देके इसको save कर लेता हूँ उसके बाद मैं आपको fv light में भी दिखा दूँगा कि यह कैसा colorful so होगा तो दोस्तों यह trick बड़ा आसान से है आप ठीक से कीजिए आप ठीक से करते नहीं है तो फिर आप बोलोगे कि यह fake video है work नहीं कर रहा है अब यह देखिए facebook लाइज में मैंने open कर लिया तो आपको id इस तरह से colorful color changing पे so होगा तो दोस्तों उमीद आपको इसी पसंद आया होगा प्रीस हमारे चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए share कीजिए कीजिए